Hello guys, welcome back. So guys, इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, text area tag के बारे में. आपने देखा होगा, जब आपके पास address को option आता है, तो आपके पास एक ऐसा form control आता है, जहाँ पे आप address देते हो, और वो basically input type text की तरह दिखता है, पट वो compare में input type text के, वो large होता है. मैं यहाँ पे उसी address के form control को use करने वाला हूँ, सबसे पहले row के लिए मैं use करता हूँ, tr tag open and tr tag close, मैं column create करता हूँ, ts tag से, और मैं लिख देता हूँ, यहाँ पे address, and ts tag को close कर देते हैं, save करते हैं, browser को जैसे refresh करेंगे, तो यहाँ पे एक column बना होगा, इसमें address लिखकर आ रहा हो होगा, अब यहाँ पे मैं एक ts tag open करता हूँ, वे ts tag को close कर देता हूँ, इस ts tag के अंदर हम use करते हैं, text area नाम का tag, so text area open and text area close, save करते हैं, इसको जैसे refresh करेंगे, तो आप देखोगे हमारे पास, यहाँ पे एक ऐसा field आया है, जहाँ पे हम लोग अपने address को type कर सकते हैं, यह input type text के तरह देख रहा है, लेकिन आप देखोगे, उसके comparison में यह large है, फिलाल यहाँ पर अगर हम चाहें, तो इसके height width को increase कर सकते हैं, फिलाल यह draggable है, इसको आप drag भी कर सकते हो, मैं इसको refresh करता हूँ, अब मैं यहाँ पे इसके height width को increase कर सकता हूँ, हमारे पास एक rows नाम का attribute है, correct, जहाँ पे हम लोग value pass करते हैं, 5, हमारे पास calls नाम का attribute है, जहाँ पास करते हैं, 20, तो यह increase और decrease कर सकता है, इसको refresh करते हैं, तो आप देखोगे, यहाँ पे जो हमारे पास basically rows है, वो increase कर गया, अगर हम चाहें, तो इसकी value बढ़ा देते हैं, मैं लिखता हूँ यहाँ पे 30, save करते हैं, calls में, refresh करेंगे इसको, दिख रहा है, तो यहाँ पे इसका जो विर्त है, वो भी increase कर रहा है, और साथ में यह draggable भी है, तो guys, अब यहाँ पर हम एक name नाम के attribute को use करते हैं, जब हम इसमें कुछ insert करके submit करेंगे, तो इस name में जाके transfer होगा, इस name में मैं click now, और मैं click करता हूँ login पे, यह देखिए, so copy करते हैं, आपके सामने, यह जो data transfer हुआ है, वो ADDR में ही transfer हुआ है, और transfer कहाँ पे हो रहा है, transfer basically हो रहा है, welcome.stml में, so मैं पूरे को copy करता हूँ, यह देखिए, correct, so welcome.stml में transfer हुआ हूँ, और साथ में ADDR जो मने name रखा था, उस ही में हमारा यह value transfer हो रहा है, so guys, यह था हमारे पास text area tag, so इस वीडियो में इतना रखते हैं, बाकी नेक्स वीडियो में, so keep coding and have a nice day.